फर्स्ट एंट्री है 2020 जनवरी 6, sold goods to Mukesh of the list price of 2 lakh at trade discount of 20%। यहाँ पे हम मुकेश को गुड्स सेल कर रहे हैं तो एंट्री होगी Mukesh debit to sales account. यहाँ पे 20% ट्रेड डिस्काउंट दे रहे हैं तो ट्रेड डिस्काउंट पहले निकालेंगे। 2 लाख का 20% होगा 40,000, 2 लाख को 40,000 से माइनस कर देंगे, आएगा 1,60,000। 1,60,000 डेबिट और क्रेडिट साइड लिख देंगे। हमेशा ध्यान रखिए ट्रेड डिस्काउंट की एंट्री हम नहीं करते हैं, इस वजह से एंट्री सिर्फ Mukesh debit to sales account होगी। नेक्स्ट एंट्री है जनवरी 8 की, Mukesh return goods of the list price of 5,000। यहाँ पे मुकेश हमें रिटर्न कर रहा है गुड्स, प्रीवियस एंट्री में हमने उसे जो गुड्स बेचा था वो अब हमें रिटर्न कर रहा है, तो एंट्री होगी sales return account debit to Mukesh. यहाँ पे अमाउंट क्या लिखेंगे देखिए, जब हमने गुड्स उसे बेचा था तब ट्रेड डिस्काउंट दे रहे थे, जब वो रिटर्न करेगा तब भी हम उसे ट्रेड डिस्काउंट माइनस करके लेंगे। 5,000 को 20% होगा 1,000 और 1,000 को माइनस कर देंगे 5,000 से तो आएगा 4,000। डेबिट और क्रेडिट साइड लिख देंगे 4,000। नेक्स्ट एंट्री है received from Mukesh the full payment under a cash discount of 4%। यहाँ पे हम मुकेश से पेमेंट रिसीव कर रहे हैं और कैश डिस्काउंट उसे दे रहे हैं 4% का, तो कैश डिस्काउंट की एंट्री हम करते हैं तो एंट्री हो जाएगी cash account debit discount allowed account debit to Mukesh. Cash हमें मिल रहा है, रिसीव हो रहा है, debit what's comes in, discount allowed debit इसलिए हो रहा है, ये हमारा एक्सपेंस है, all expense and losses are debit. और मुकेश गिवर है, हमें वो पेमेंट दे रहा है, इस वजह से मुकेश गिवर है तो क्रेडिट द गिवर। अब देखिए अमाउंट क्या लिखेंगे, पहले हमने उसे 1,60,000 का बेचा था, उसके बाद उसने रिटर्न कर दिया है 4,000 का, इसका मतलब 1,56,000 उसे देना है। हमने 1,60,000 को 4,000 से माइनस कर दिया है, लेकिन हम उसे 4% डिस्काउंट दे रहे हैं 1,56,000 पर, तो 1,56,000 का 4% होगा 6,240, और अब 1,56,000 को 6,240 से माइनस कर देंगे तो आएगा 1,49,760। इसका मतलब हमें इतना अमाउंट कैश मिल रहा है, 6,240 का हम उसे डिस्काउंट दे रहे हैं। कैश कॉलम में लिखेंगे 1,49,760, डिस्काउंट अलाउड कॉलम में लिखेंगे 6,240 और मुकेश कॉलम में लिखेंगे 1,56,000। अब इसका टोटल कर लेंगे, 3,20,000 आएगा।